नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देवगुरु बृहस्पति सुख समृद्धि मान सम्मान के कारक हैं और देवगुरु बृहस्पति करीब एक साल में राशि परिवर्तन करते हैं। तो देवगुरु 13 जून को रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश करने जा रहे हैं। गुरु के चंद्रमा के नक्षत्र में प्रवेश करने से आपकी लाइफ पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम जानेंगे ही विस्तार से। देखिए, 13 जून की सुबह छः बजकर सत्ताईस मिनट पर गुरु प्रवेश करेंगे रोहिणी नक्षत्र में और 20 अगस्त तक यहाँ पर रहेंगे। तो देवगुरु नक्षत्र से गोचर कर रहे हैं। रोहिणी नक्षत्र चंद्रमा का नक्षत्र है और यह सुख समृद्धि सौंदर्य का कारक होता है। तो रोहिणी और चंद्रमा के गुणों का प्रभाव बृहस्पति पर भी पड़ेगा। तो अगर आप फिल्म मीडिया ग्लैमर इंडस्ट्री से जुड़े हैं, फैशन जगत से जुड़े हैं, तो यकीनन आपके ऊपर इसका प्रभाव ज़्यादा पड़ेगा। सिंह राशि, देखिए आपके लिए देवगुरु बृहस्पति आपके दसवें कर्म भाव में गोचर कर रहे हैं। बारहवें भाव के स्वामी चंद्रमा के रोहिणी नक्षत्र में गोचर करेंगे तो बारहवां भाव परिवर्तन को दिखाता है, विदेश को दिखाता है, ट्रांसफर, यात्रा, चेंजेज को दिखाता है। तो यानी ये सारी बातें आपके कार्यस्थल पर लागू होने वाली है। अचानक से आप कोई कोई बड़ा चेंज देखने को मिलेगा, ट्रांसफ़र हो सकता है। अब देवगुरु बृहस्पति को यहाँ से देखेंगे, चौथे घर को सातवीं दृष्टि से देख रहे हैं, तो यात्रा वगैरह हो सकता है। अगर आप नया बिजनेस करना चाहते हैं उसके लिए समय अनुकूल है। अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो उसका रिटर्न अभी तो नहीं मिलेगा, लेकिन भविष्य में ज़रूर मिलेगा। तो ग्रोथ के सामने रूप में आएगा, यानी कि जो अभी आप लगाएंगे वो आगे चलकर लाभ देगा। समझदारी से बस किसी रास्ते पर चलिए और धन को ऐसे जगह से जगह पे आप जमा कीजिए जहाँ से पैसा बेहतर तरीके से वापस आए। दूसरे माध्यम से खर्च भी हो रहा है। और अगर आप विदेशी कंपनी से जुड़े हैं, विदेश में नौकरी करते हैं, तो आपके लिए बढ़िया समय है, क्योंकि आप घर आ सकते हैं वापस। अगर आप बहुत समय से चाह रहे थे अपने घर वापस आना, ये वक्त बढ़िया है। अगर आप सलाहकार हैं, एडवर्टाइजर्स हैं, कंसल्टेशन का काम करते हैं, तो आपके लिए बृहस्पति की पांचवी दृष्टि दूसरे भाव वाणी भाव पर जाएगी। तो वाणी से बहुत सारे लोगों का आप साथ देंगे, लोगों को जो भी आप सलाह देंगे उससे उनका लाभ होगा। तो करियर में आपको यहाँ पर बेनिफिट मिलेगा। और बृहस्पति की नौवीं दृष्टि शत्रु भाव पर है, रोग शत्रु शांत रहेंगे। कार्यस्थल पर आप बस थोड़ा बहुत चहलकदमी रहेगा, लेकिन सावधानी से कार्य करेंगे तो आपको लाभ जरूर होगा। वैसे बृहस्पति यहाँ पर थोड़ी सी समस्याएं भी देता है, बस ईमानदारी से चलते रहें तो अच्छा रहेगा।
हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।